नमस्कार दोस्तों, मैं akashjain आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे youtube channel पर। दोस्तों जैसा कि आपको पता है हमारी क्वेश्चन आंसर की सीरीज चल रही है। मैंने जो टॉपिक्स आपको कवर करा दिए हैं अब मैं उनके क्वेश्चन आंसर्स आपको सॉल्व करवा रहा हूं। उम्मीद है आप साथ में क्वेश्चन आंसर करते जाते होंगे और आप ये सारे के सारे जितने भी 40 क्वेश्चन हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और क्वेश्चन में आने के पूरे के पूरे चांस हैं। मैंने सारी जगह से स्टडी करके आपको ये प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो हो सके तो ये चारों को मेरे बताने से पहले आप आंसर देने की कोशिश करना और अपना स्कोर चेक करना कितना होता है। और आज मैं आपको कराऊंगा ऊतक, क्योंकि हमने कोशिका और कोशिका विभाजन पढ़ लिया है। अब हमारा कोशिका से मिलके बनता है ऊतक, tissue, जिससे हमारा शरीर बनता है। उसकी मैंने video दे दी है आपको, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों इसकी pdf जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो telegram group से, GS genius academy से आप ज्वाइन कर सकते हैं और pdf वहाँ से ले सकते हैं। साथ ही साथ मैं अच्छी अच्छी उसमें जानकारी भी प्रोवाइड करता हूँ। चलिए दोस्तों तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है ऊतक का एक विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? मतलब कोशिकाओं का समूह जो किसी विशेष कार्य को करने के लिए एक जगह एकत्रित होता है उसे क्या बोला जाता है? तो दोस्तों उसे बोला जाता है ऊतक। क्या बोला जाता है उसे? ऊतक, tissue बोला जाता है। ऊतक को इंग्लिश में बोलते हैं tissue. मतलब कोशिकाओं का समूह जो किसी विशेष कार्य को करने के लिए क्या होता है, एक जगह एकत्रित होता है। अब अगर मान लो आपके हाथों के ऊतक हैं, कोशिकाएं हैं, तो वो हाथों को ही बनाने का काम करेंगे, ऐसा नहीं है कि वो पैर को बनाने का काम करें। तो हर जगह के ऊतक अलग-अलग कार्य करते हैं, तो मतलब विशेष कार्य करने का काम करते हैं। कोई स्किन बनाएगा, कोई भीतरी अंगों को बनाएगा, कोई तंत्रिका तंत्र को बनाएगा। तो सारे काम एक विशेष तरीके से स्पेसिफाइड किए गए हैं। तो ऊतक विशेष कार्य करने के लिए उनका ग्रुप होता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऊतक tissue. दोस्तों आप भी आंसर देते रहना पहले ही। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड, ऊतकों का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उसे क्या बोला जाता है? Study of tissue. तो tissue का अध्ययन, ऊतकों का अध्ययन हम विज्ञान की जिस शाखा में करते हैं दोस्तों उसे क्या बोलते हैं? क्या साइटोलॉजी बोलेंगे? नहीं, साइटोलॉजी में तो सेल का अध्ययन होता है, कोशिकाओं का अध्ययन होता है। हिस्टोलॉजी, हाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी में हम ऊतकों का अध्ययन करते हैं। लगे हाथों देखेंगे माइकोलॉजी में किसका अध्ययन करेंगे? तो माइकोलॉजी में आप बताओ किसका अध्ययन करेंगे? फफूंद का अध्ययन करेंगे, फंगस का अध्ययन करेंगे। जबकि फाइकोलॉजी में हम शैवाल का अध्ययन करते हैं। उम्मीद है आपको आता होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हिस्टोलॉजी। ऊतकों का अध्ययन किसमें किया जाता है? हिस्टोलॉजी में किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री, अब हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया है? हमने देखा है कि कोशिकाओं का अध्ययन, वो ऊतकों का अध्ययन हिस्टोलॉजी में होता है, लेकिन हिस्टोलॉजी शब्द किसने दिया है? तो आप बताइए जल्दी से किसने दिया। अगर आपने मेरा पहला लेक्चर देखा होगा इसका ऊतकों वाला, तो आप बता सकते हो आसानी से। तो दोस्तों ये हिस्टोलॉजी शब्द दिया है ए मेयर ने दिया है। किसने दिया है? ए मेयर ने। जिसने नहीं पढ़ा अभी तक वो रट लो, इसको अच्छे से दिमाग में बिठा लो, क्योंकि क्वेश्चन यहीं से बनेंगे, बशर्ते आपको पढ़ने की ज़रूरत है। और दोस्तों ये जो टाइम मिला है तो ये टाइम आपको कुछ बना देगा या बिगाड़ देगा, दोनों ऐसा समय है ये जो हमें अभी इस समय कोरोना की वजह से मिल रहा है। तो वो मुझे आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं है, आप सब समझदार हैं उसका किस प्रकार से उपयोग करना है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, सभी जटिल प्राणियों का शरीर कितने प्रकार के आधारभूत ऊतकों का बना हुआ है? मतलब जितने भी प्राणी हैं, मैं हूँ, आप हैं, कुत्ता है, बिल्ली है, तो सभी जंतुओं में नॉर्मली कितने प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं? तो बताइए, चार हज़ार चार सौ चालीस या चार। तो दोस्तों कितने प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं? चार प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं। अब चार प्रकार के कौन कौन से आपको पता होगा। एपिथेलियल उपकला ऊतक जो हमारे शरीर को त्वचा बनाने का काम करती है। अगर मैं आपको खाल खींचने की धमकी दूं तो कौन सा ऊतक खींच लूँगा, इसका आंसर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों पहला हो गया उपकला ऊतक, दूसरा है मसल्स Tissue, पेशी ऊतक, हमारी मांसपेशियां जिससे बनी होती हैं। तीसरा संयोजी ऊतक, कनेक्टिव Tissue, कनेक्टिव में भी अलग अलग होते हैं, अस्थि, उपास्थि, लिगामेंट, टेंडन, ब्लड, ये हम पहले देख चुके हैं। और अपना लास्ट हो जाएगा तंत्रिका ऊतक। तो हमने कितने देखे? चार। अस्थि अपन ने कौन कौन से देखे हैं? सबसे पहला एपिथेलियम उपकला ऊतक, दूसरा पेशी ऊतक, तीसरा आ जाएगा अपना संयोजी और चौथा तंत्रिका ऊतक। तो ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? ऊतक चार प्रकार के होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस प्रकार के ऊतक शरीर की सुरक्षा कवच करते हैं? सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं, मतलब हमारे शरीर में त्वचा बनाने का काम करते हैं। तो ये मैंने इसका ऑलरेडी वीडियो प्रोवाइड कर दिया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एपिथेलियम ऊतक, मतलब उपकला ऊतक। अगर इसे hindi में देखेंगे तो नाम क्या जाएगा इसका? उपकला ऊतक, एपिथेलियम Tissue आंसर आ जाएगा। जबकि पेशियां क्या करेंगी? हाथ पैरों को घुमाने का काम करेंगी, मुंह तो उनको बनाने का काम। संयोजी ऊतक जोड़ेगा आपस में, तंत्रिका ऊतक भी क्या करेगा? हमारे विकास, बुद्धि और विकास करेगा। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दी हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमने शरीर को बना लिया है, खाल बना ली है। अब किस ऊतक की कोशिका मनुष्य के शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है? तो इसमें ये पूछा गया है कि ऐसा कौन सा ऊतक है, ऐसा कौन सा ऊतक है, ऐसी कौन सी कोशिकाओं से मिलकर बनता है जो शरीर की सबसे लंबी कोशिका है? क्या हाथ की कोशिका? बिल्कुल नहीं। पैर की कोशिका? नहीं। तंत्रिका कोशिका, आपको पता होगा न्यूरॉन, तंत्रिका कोशिका, इसी से तंत्रिका ऊतक बनता है। तो तंत्रिका ऊतक इसका सबसे सही आंसर होगा, तंत्रिका कोशिका।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन सा पेशीय ऊतक नहीं है? निम्न में से कौन सा मसल्स Tissue नहीं है? तो अगर आपने मेरा video देखा होगा तो मैंने पेशी ऊतक के अंदर आपको तीन बताए थे, स्वैच्छिक, अस्वैच्छिक और हृदयक। स्वैच्छिक बोले तो वॉलेंटरी, नॉन वॉलेंटरी अस्वैच्छिक और हृदयक बोले तो कार्डियक। हमारा हृदय जिन पेशियों से बना होता है वो हृदयक पेशी होती हैं। तो निम्न में से कौन सा पेशी ऊतक नहीं है? तो इसका सटीक आंसर क्या हो जाएगा? उपास्थि। उपास्थि संयोजी ऊतक आ जाएगा, ना कि ध्यान सुनना पेशी ऊतक में नहीं आएगा, वो संयोजी ऊतक में आ जाएगा। कनेक्शन करने का काम करता है, जैसे कान जहाँ बाली पहनते हैं, नाक जहाँ पर आप नथुने वगैरह जो भी पहनते हैं, तो इसको ये भी मैंने आपको बता रखा है। उम्मीद है सारे क्वेश्चन आपसे बन रहे होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और अगर आपको ये सारे क्वेश्चन ईमानदारी से अच्छे लग रहे हैं तो आप video को लाइक ज़रूर कर देना, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और नई नई video में जल्दी जल्दी आपको प्रोवाइड करूंगा, अगर आप चाहोगे तो। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। निम्न में से कौन सा ऊतक का उदाहरण है? निम्न में से कौन सा ऊतक का उदाहरण है? कौन सा Tissue है? क्या मस्तिष्क ऊतक है? नहीं, मस्तिष्क अंग है। रक्त अभी थोड़ी देर बाद आते हैं। यकृत बिल्कुल नहीं, आमाशय बिल्कुल नहीं, अंग है ये। तो इसका आंसर हो जाएगा रक्त, क्योंकि रक्त हमारे शरीर में पाया जाने वाला कैसा है? एकमात्र तरल संयोजी ऊतक है। कैसा है? तरल संयोजी ऊतक, लिक्विड कनेक्टिव Tissue. अगर आपके सिर में चोट लगती है तो भी खून निकलता है, पैर में चोट लगती है तो भी खून निकलता है, मतलब हमारे संपूर्ण अंगों को रक्त जोड़े रखता है, इसीलिए इसको रक्त परिसंचरण तंत्र में भी उपयोग किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन, तंत्रिका ऊतक की इकाई है, नर्वस Tissue की इकाई है, मतलब तंत्रिका ऊतक किससे मिलकर बनता है? वो बनता है न्यूरॉन से। किससे बनता है? न्यूरॉन। शरीर की सबसे लंबी कोशिका न्यूरॉन से मिलकर क्या बनता है? हमारा तंत्रिका ऊतक बनता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन, जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई विभाजन नहीं होता है? मतलब ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है, उसका नाम क्या है? तो आपके कंकाल की वृद्धि होती है, संयोजी में भी वृद्धि होती है, जनन में भी वृद्धि होती है, तो इसका आंसर आ जाएगा तंत्रिका ऊतक। तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन जितना सिर्फ छोटे में रहता है उतना ही बड़े में रहता है, बस उनकी संख्याएं बढ़ जाती हैं, कोशिकाएं तो नष्ट होती रहती हैं, बनती हैं। तो तंत्रिका ऊतक में कोई भी प्रकार का कोशिका विभाजन नहीं होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रक्त है, ब्लड है, हमारा जो रक्त है वो क्या है? एक संयोजी ऊतक, एक उपकला ऊतक, रेशेदार ऊतक या उपर्युक्त सभी। तो हमारे शरीर में पाया जाने वाला दोस्तों रक्त कैसा है? संयोजी ऊतक है। और संयोजी में भी कैसा? तरल संयोजी ऊतक, लिक्विड कनेक्टिव Tissue है हमारे शरीर में पाया जाने वाला तरल संयोजी ऊतक रक्त है। तो पेपर में क्वेश्चन आ जाएगा, रक्त कोशिका है, ऊतक है, अंग है, अंग तंत्र है, तो क्या लगाना है? ऊतक है, और ऊतकों में भी संयोजी ऊतक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किसी जीवित देह के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु को क्या बोला जाता है? मतलब शरीर में कोशिकाओं का नष्ट होना या ऊतकों का नष्ट होना क्या कहलाता है? नेक्रोसिस कहलाता है। इसको याद कर लेना आप, क्या कहलाता है? नेक्रोसिस कहलाता है। ऊतकों की या कोशिकाओं की मृत्यु नेक्रोसिस कहलाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। दोस्तों थोड़ा धैर्य रखिए, संयम रखिए और इन्हें एक बार याद कर लेना, एक दो बार पढ़ लेना तो आपका काम हो जाएगा और आप भूलोगे नहीं चीज़ें। खेलने में, मूवी देखने में, अलग-अलग क्रियाओं में हम अपना समय गंवा देते हैं, जबकि आपको जो सपने हैं पूरे होंगे किससे? ये पढ़ने से। और आपके सपनों को पूरा करने में थोड़ा बहुत कष्ट होगा और ये पढ़ने में आपको शायद कष्ट हो सकता है, तो समझ लेना आप सही दिशा में जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन एक संयोजी ऊतक नहीं है? संयोजी मतलब जोड़ना, जोड़ना मतलब एक दूसरे को कनेक्ट करना। संयोजी ऊतक है, कनेक्टिव tissue नहीं है पूछा है यहाँ पर। तो क्या रक्त है? जी बिल्कुल, हमारे शरीर में पाया जाने वाला रक्त क्या है? तरल संयोजी ऊतक है। अस्थि, अस्थि भी है, ध्यान सुनना, हमारा जो अस्थि है उसके अंदर ओसिन नामक प्रोटीन भरा रहता है, तो अस्थि भी कैसा है? संयोजी ऊतक है। लिगामेंट भी है भाई, लिगामेंट मतलब स्नायु है। लिगामेंट क्या करता है? हड्डी को हड्डी से जोड़ता है, बोन टू बोन, मैंने आपको बताया था। तो इसका आंसर, सटीक आंसर क्या हो जाएगा? त्वचा। दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से कौन सा संयोजी ऊतक नहीं है? तो त्वचा संयोजी ऊतक नहीं है, ये एपिथेलियम उपकला ऊतक के अंतर्गत आती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने वाला ऊतक क्या कहलाता है? मतलब मांसपेशी को हड्डी से, मसल्स को बोन से जोड़ने वाला tissue क्या कहलाता है या क्या कहते हैं? तो मांसपेशियों को बोन से हम जोड़ रहे हैं, तो जल्दी से बताओ क्या जाएगा यहाँ पर। हमने पढ़ा था मोहम्मद बिन तुगलक, एम बी टी। मांसपेशी मसल्स को बोन से जोड़ने का काम कौन कर रहा है दोस्तों? टेंडन कर रहा है। कौन कर रहा है? टेंडन। hindi में कंडरा भी बोलते हैं, कंडारा भी बोलते हैं, लिगामेंट को स्नायु बोलते हैं। तो टेंडन क्या करता है? मोहम्मद बिन तुगलक क्या काम करता है? मसल्स को बोन से जोड़ने का काम करता है। जो मैंने स्टोरी आपको सुनाई थी दोस्तों, उम्मीद है आपको याद होगी और आपको इसमें मजा आ रहा होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तंत्रिका ऊतक में संवेदनाओं का चालन किस रूप में होता है? मतलब आपने तंत्रिका तंत्र का आकार देखा होगा कि भाई सबसे लंबी कोशिका है, ऐसे एक्सॉन डेंड्रॉन, इसमें अलग-अलग आपने वो देखे होंगे ऐसे। तो ये क्या करते हैं, इनमें करंट जाता है, केमिकल रिएक्शन होता है, जिसके कारण क्या होते हैं, आगे एक दूसरे से कनेक्शन होता है, ये पूंछ जैसी संवेदनाएं जाती हैं। तो दोस्तों देखते हैं हम तंत्रिका ऊतक में संवेदनाएं कैसे जाती हैं, केमिको मैग्नेटिक वेव के द्वारा, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल इंपल्स के द्वारा जाती हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें, केमिको मैग्नेटिक वेव आ जाएगा। तो मतलब केमिकल के थ्रू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में जाती हैं, इलेक्ट्रोकेमिकल का रिलीज होता है हमारे मस्तिष्क में, पूरे शरीर में। तो पूरे शरीर से पूरी इंफॉर्मेशन, अगर आपको कोई टच करता है, किस इंटेंशन से किया है, तो आपको हर चीज़ का पता लग जाता है। तो तंत्रिकाओं का आ, आ, पूरे शरीर में या पूरे हमारी बॉडी में आवरण किस प्रकार चालन होता है? केमिको मैग्नेटिक वेव के द्वारा होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। दो अस्थियां आपस में एक दूसरे से एक संयोजी ऊतक से जुड़ी होती हैं, उसका नाम है। मतलब यहाँ पर हड्डी को हड्डी से जोड़ने की बात कर रहे हैं, मतलब आपकी हाथ की दो हड्डियां हैं वो आपस में किस प्रकार जुड़ी हैं, ह्यूमरस, फिब्यूला, टिबिया, किस प्रकार से ये सारी की सारी जो आपने पढ़ रखी होंगी हड्डियां आपस में किस प्रकार जुड़ी होती हैं। हमारे जब हम कंकाल तंत्र पढ़ेंगे दो सौ छह हड्डियां होती हैं, बच्चों में कितनी होती हैं, क्या होती हैं, इस पर अपन गहरी चर्चा करेंगे। तो दो हड्डियां आपस में जुड़ी होती हैं, इसके लिए मैंने आपको बताई थी शॉर्ट फॉर्म बबली, ब ब ली। तो बबली क्या है? बोन को बोन से जोड़ता है लिगामेंट। कौन जोड़ता है? लिगामेंट बोले तो स्नायु। जबकि मोहम्मद बिन तुगलक क्या करता है? मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ता है टेंडन। यहाँ पर आंसर क्या होगा? लिगामेंट स्नायु, बोन टू बोन जोड़ने का काम करता है। दोस्तों रट लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। अब आपके लिए शॉकिंग क्वेश्चन है, मतलब आप आश्चर्यजनक रह जाओगे कि भाई ऊतक से भी ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। तो चलिए देखते हैं किस ऊतक के किस ऊतक के नाक, खुर और सींग बने होते हैं। मतलब किस ऊतक से नाखूनों का, खुरों का और सींगों का निर्माण होता है। जी हाँ, आपको लग रहा होगा ये तो सर प्रोटीन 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 पढ़ा है हमने, प्रोटीन याद आ रहा है। लेकिन दोस्तों अगर ऊतक पूछ लेना तो इस ऊतक से प्रोटीन, प्रोटीन मिलकर इस ऊतक का निर्माण कर देते हैं। तो इसका नाम क्या जाएगा जल्दी से बताना, क्रेटिन। क्रेटिन, ध्यान सुनना, काइटिन नहीं क्रेटिन। अपन ने पढ़ा था, जब आपने प्रोटीन के मैं क्वेश्चन बनाऊंगा तब देखना, और मेरी video भी मैंने इसमें डाल दी है कि अल्फा क्रेटिन क्या होता है, जबकि बीटा कैरोटिन क्या होता है, ये अलग-अलग हमने प्रोटीन वाले चैप्टर में पढ़ रखा है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्रेटिन हमारे नाखूनों, खुरों और बालों का निर्माण करते हैं। हमारे अंदर खुर नहीं होते, सींग नहीं होते, जानवरों में होते हैं। हम भी जानवर थे पहले, टेंशन मत लो, मतलब आप लोग भी थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 18, मनुष्य की त्वचा सबसे मोटी कहाँ होती है? चलिए तो आप बताइए, अगर कोई आप में चांटा मार देता है तो आपको बहुत तेज लगती है, तो आपको लग रहा होगा सर हाथ की होनी चाहिए, लेकिन किसी किसी के हाथ बहुत मुलायम होते हैं। चलते हैं, कौन सा सबसे है आप खुद बताओ, धड़, सिर, ये चीज़ें नहीं है। यहाँ पर पूछिए त्वचा कहाँ की मोटी है, तो पूरी मुलायम रहती है। तलवे की, आपका जो तलवा है, एड़ियाँ कैसी मोटी रहती हैं, तलवा में अगर कांटा बड़ी मुश्किल से चुभता है क्योंकि चलने का काम करता है वो, तो तलवे में ध्यान से सुनना, त्वचा सबसे मोटी रहती है। क्वेश्चन बन सकता है, मनुष्य की त्वचा सबसे मोटी कहाँ होती है? तो दोस्तों ये तलवे में होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 19, मोटापा निम्न में से किसकी अधिकता के कारण होता है? तो जब आपने सुना होगा भाई ज़्यादा घी मत खा, ज़्यादा वो मत खा, नहीं तो मोटा हो जाएगा, घी मतलब वसा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताना, वसा ऊतक। मोटापा किसके कारण होता है? फैटी, फैटी Tissue के कारण होता है, वसा ऊतक के कारण होता है। ये वसा वाले चैप्टर में भी हम देखेंगे आगे, जबकि मैंने video में बता दिया है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक घाव भरने में सहायक है? अब दिल के घाव नहीं बोल रहे हैं यहाँ पर, घाव बोले तो आपकी बॉडी में अगर कोई आप में लड़ाई हो जाए, लौच दे आपको बिल्कुल नाखूनों से बुरी तरह से, कुत्तों जैसी लड़ाई हो जाए, अगर आप देखते रहते होगे बहुत लोगों में होती रहती है, तो अगर कोई क्या करे हाथ पैरों में काट दे बुरी तरह से, घाव हो जाए, तो उसको कौन भरेगा? तो हमारी स्किन को बनाने का काम कौन सा ऊतक करता है? एपिथेलियम ऊतक, मतलब उपकला ऊतक। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? घाव कौन भरेगा? उपकला ऊतक भरेगा। जबकि कौन सा कोशिका विभाजन भरेगा, ये आंसर आप बताना, क्योंकि ये मैंने आपको पढ़ा दिया है असूत्री, समसूत्री और अर्धसूत्री, और मैंने क्वेश्चन भी प्रोवाइड किए हैं, उसमें इसका आंसर मिल जाएगा, तो उनकी भी मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, संवेदना का चालन शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में किसके द्वारा होता है? ये अपन पहले ही देख चुके हैं किसके द्वारा होता है, ये होता है तंत्रिका ऊतक के द्वारा। तो तंत्रिकाएं क्या करती हैं, पूरे शरीर में अपन ने देखा है इलेक्ट्रोकेमिकल वेव के द्वारा पूरे शरीर में आ, क्या भेजती रहती हैं, संवेदनाओं को भेजती रहती हैं। तो इसका आंसर आ जाएगा तंत्रिका ऊतक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर इसका आंसर अगर आपने दे दिया तो मजा आ जाएगा। बायोप्सी संबंधित है, बायोप्सी और ऑटोप्सी का आपने नाम सुना होगा दोस्तों, तो बायोप्सी, बायोप्सी का संबंध किससे है? तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा बायोप्सी और ऑटोप्सी के बारे में आपको बता दूं। बायोप्सी क्या होती है, जब किसी व्यक्ति के शरीर के टुकड़ों को निकालकर, मांस को निकालकर, कोशिकाओं को निकालकर, ऊतकों को निकालकर जांचा जाता है। कभी कोई दिक्कत हो जाए, कैंसर हो जाए, तो जांच के लिए बायोप्सी होती है, मतलब जिंदा व्यक्ति में बायोप्सी होती है। और मरने के बाद जब पोस्टमार्टम होता है तो उसको ऑटोप्सी बोला जाता है। तो अब इसका आंसर चेक करने की कोशिश करते हैं कि बायोप्सी संबंधित है मृत्यु का कारण जानने के लिए शव विच्छेदन करने में, मतलब पोस्टमार्टम बोल रहे हैं, ऐसा होगा क्या? बिल्कुल नहीं, ये आंसर नहीं है। बेहोशी की स्थिति में परीक्षण करने में, बिल्कुल नहीं। परीक्षण के लिए उसको, परीक्षण के लिए उसके शरीर को, यहाँ पे कुछ उल्टा सीधा हो गया, परीक्षण के लिए उसके शरीर से अलग करने से, मतलब सीधी बात है, परीक्षण के लिए उसके शरीर से ऊतकों को या कोशिकाओं को अलग करने से, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका आंसर हो जाएगा। बायोप्सी मतलब कि अगर आपके शरीर की कोशिकाओं को निकाल लेना परीक्षण के लिए, अगर आप क्या करते हो शरीर से ऊतकों को, यहाँ उसको की जगह ऊतक है दोस्तों, यहाँ पे क्या कर लेना, ऊतक कर लेना, तो यहाँ पे क्या जाएगा, परीक्षण के लिए ऊतकों को शरीर से अलग करने से है। हाइड्रोफोबिया का उपचार नहीं है तो परीक्षण के लिए बायोप्सी की जाती है। कैंसर वगैरह का इलाज करने के लिए बायोप्सी की जाती है। तो ये टेक्नोलॉजी का सब्जेक्ट है, आप कभी भी पीएससी दो तो उसमें आएगा साइंस एंड टेक। तो टेक्नोलॉजी में आपको एक साइटोट्रॉन भी आएगा। साइटोट्रॉन क्या होता है, ये डॉक्टर विजय, राजा विजय ने बनाया है, हमारे भारत के ये एक ऐसी मशीन बना दी है उन्होंने कि अगर किसी को कैंसर है तो उसकी कोशिकाएं नहीं लेंगे, डायरेक्ट उसको मशीन में डालेंगे और पता लगा लेंगे कि उसमें कहाँ पर किस जगह पर कैंसर हो रहा है। तो बहुत बड़ी उपलब्धि है अपने देश के लिए, तो उनका सभी को शुक्रिया करना चाहिए और ऐसे लोगों के प्रति हमें महिमा आना चाहिए जो समाज के लिए कुछ कर रहे हैं।
तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों, अगर आपको सच में पसंद आ रही, बटन ही तो दबाना है आपका, जा क्या रहा है। अगर आप मुझसे जलते होगे या आप चाहते होगे कि यार ये बेकार पढ़ाता है तो भले मत करना, नहीं तो कमेंट करके मुझे बताना आपको चीज़ अच्छी लग रही है या नहीं। चलिए दोस्तों तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पर। दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य खाली स्थान को क्या बोला जाता है? तो दो तंत्रिका कोशिका जब आपस में मिलती हैं तो बीच में थोड़ा खाली स्थान रहता है, उसको आपको याद रखना है, इसको बोलते हैं साइटोकाइन। क्या बोलते हैं? साइटोकाइन बोला जाता है दोस्तों। तो दो तंत्रिकाओं कोशिकाओं के मध्य खाली स्थान को साइटोकाइन बोलते हैं, जबकि इंसुलिन अपन आगे पढ़ेंगे, ये किस प्रकार हमारे शरीर में, में क्या करेगा, शुगर के लेवल को कंट्रोल करेगा। थायरोक्सिन थायराइड ग्रंथि से हार, हार्मोन निकलेगा। एस्ट्रोजन हम देखेंगे पुरुषों में या महिलाओं में किस तरह से एस्ट्रोजन और एंड्रोजन हार्मोन काम करते हैं जनन अंगों में। तो साइटोकाइन, इसका आंसर क्या हो जाएगा? साइटोकाइन। गैप को, दो तंत्रिकाओं के बीच के गैप को क्या बोलेंगे? साइटोकाइन बोलेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 24, कॉर्क कोशिका होती है। मैंने बताया था शुरुआत में जब सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक ने कॉर्क पर अध्ययन किया तो कॉर्क कोशिका उन्हें कैसी मिली? मृत अवस्था में मिली। तो सन 1665 में रॉबर्ट हुक ने पूरी स्टोरी मैंने आपको बताई थी, इसकी भी वीडियो है। तो दोस्तों मृत कोशिका की खोज की थी। तो कॉर्क कैसा रहता है? मृत रहता है। अब क्वेश्चन नंबर 25, ऐसी कौन सी मांसपेशी है जो कभी थकती नहीं है? ऐसी कौन सा ऊतक है, ऐसी कौन सी मांसपेशी है? तो पेशीय ऊतक के अंदर हृदय मांसपेशी ऐसी है जो लगातार काम करती रहती है। दोस्तों हमारा जो हृदय है, इसीलिए तो हम हृदय से प्यार करते हैं क्योंकि वो कभी रुकता नहीं है, कंटिन्यू काम करता है, तो हमारा प्यार लगातार बना रहता है। दिल से चाहना बोलते हैं उसी चीज़ को। तो ऐसी कौन सी मांसपेशी है जो कभी थकती नहीं है? तो वो है हृदय। हृदय ऑल और नन के सिद्धांत पर काम करता है, या तो चलता रहेगा, अगर एक बार रुक गया तो आदमी चल नहीं पाएगा। तो चलते हैं दोस्तों, इसका आंसर आ जाएगा हृदय पेशी। आगे चलते हैं, ऊंट का कुबड़ बना होता है। आपने ऊंट तो देखा ही होगा, ऐसा रहता है ऊंट, और ऊंट का ऐसा कुबड़ रहता है, ये बैठा हुआ ऊंट है। तो दोस्तों ध्यान से सुनना, ऊंट का कुबड़ जो बना रहता है इसमें क्या रहता है? फैट रहता है, बसा, क्योंकि ये बिना खाए पिए तीस दिनों तक रेगिस्तान में रह सकता है। तो ध्यान से सुनना, इसमें क्या भरा रहेगा? वसा। तो कौन से ऊतक होंगे इसमें? वसा ऊतक होंगे, फैटी Tissue होते हैं। तो ऊंट का कुबड़ बना होता है, वसा ऊतक का बना होता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि शरीर को गर्म करने में सहायक है। तो हमारे शरीर में, आप ही आंसर दो इसका कि भाई शरीर को गर्म करने में कौन सहायक है। तो हमारे शरीर में सूर्य से आने वाले प्रकाश को अंदर एब्जॉर्ब कौन करता है? तो वो एब्जॉर्ब करने का काम रहता है वसा का, फैट का। तो यहाँ आंसर क्या जाएगा? वसा ऊतक आ जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 28, पादप ऊतक, थोड़ा सा प्लांट Tissue भी देख लेते हैं। पेपर में जो मेन मेन क्वेश्चन आ जाते हैं वो मैंने आपको प्रोवाइड किए हैं कि पादप ऊतक कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों पादप ऊतक कितने प्रकार के होते हैं आपको पता होगा, दो प्रकार के होते हैं, एक मेरिस्मेटिक होते हैं और एक परमानेंट, एक अस्थायी और एक स्थायी होते हैं। फिर उनके अलग अलग भाग होते हैं। थोड़ा मैंने इस पर भी एक वीडियो बना दी है आपको पादप ऊतक, तो वहाँ से आप इसको देख सकते हैं ताकि हमारा ज़्यादा टाइम ना जाए। तो इसका आंसर क्या जाएगा, दो आ जाएगा। पादप ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं। निम्न में से कौन सा अस्थायी मेरिस्मेटिक Tissue नहीं है? तो स्थायी और अस्थायी को बांटा गया है। अस्थायी कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। शीर्षस्थ, मान लो कोई पेड़ है, ये पेड़ है तो पेड़ ऊपर की ओर वृद्धि करता है। शीर्षस्थ ये ऐसे अंतर्वेशी जहाँ पर आपकी टहनियाँ लगी होती हैं और जड़ पार्श्व वाले में आ जाएगी। तो शीर्षस्थ, अंतर्वेशी और पार्श्व होता है, जबकि जाइलम किस में आ जाएगा? जाइलम और फ्लोएम किस में आ जाएगा? सरल और जटिल, मतलब स्थायी वाले के भी दो पार्ट होते हैं, सरल और जटिल। जटिल के अंदर कौन आ जाएगा? जाइलम और फ्लोएम। तो दोस्तों इसका आंसर आपको आना चाहिए, अस्थायी ऊतक नहीं है। तो अस्थायी ऊतक कौन कौन से हैं? शीर्षस्थ, अंतर्वेशी, पार्श्व, एपिकल, इंटरकैलरी और लेटरल है। इसका आंसर क्या आ जाएगा? जाइलम। जाइलम इसका आंसर आ जाएगा। कौन सा जटिल या संवहनीय ऊतक है? तो इसकी video आप देख लोगे तो ये आपको तुरंत बनने लगेंगे, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा प्लांट Tissue के बारे में पादप ऊतक में। तो कौन सा जटिल और संवहनीय, संवहनीय मतलब वहन करना, नीचे से पानी ले जाना, ऊपर से भोजन को लाना। तो दोस्तों जाइलम और फ्लोएम दोनों, तो आंसर किसका आ जाएगा? इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका आंसर आ जाएगा ए और बी दोनों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्न में से कौन सा सरल ऊतक नहीं है? तो हमने देखा था, ध्यान सुनना, एक अस्थाई वाले में स्थायी और अस्थाई दो देखे थे अपन ने, मेरिस्मेटिक और परमानेंट। परमानेंट के अंदर, स्थायी के अंदर सरल और जटिल होते हैं। तो सरल वाले में कौन कौन से जाएंगे? सरल में पीसीएस, पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा आ जाएगा। बाकी और अपना जटिल में क्या आ जाएगा? जाइलम और फ्लोएम। तो निम्न में से क्वेश्चन क्या है यहाँ पर दोस्तों कि निम्न में से कौन सा सरल ऊतक नहीं है, सिंपल Tissue नहीं है, तो कौन सा नहीं है? जाइलम, क्योंकि जाइलम कैसा है? जटिल है। तो पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा कैसे आ जाएंगे? हमारे सरल ऊतक आ जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि नारियल के रेशे युक्त छिलके बने होते हैं। नारियल कैसा होता है? कठोर होता है, स्कल, जैसे हमारी खोपड़ी स्कल बोलते हैं ना, स्कल मतलब हड्डियों का ढांचा। तो ऐसी स्क्लेरेन्काइमा मतलब पेड़ का मजबूत भाग, कठोर भाग। तो नारियल के रेशे कैसे रहते हैं? कठोर रहते हैं। तो स्क्लेरेन्काइमा आंसर हो जाएगा। इसके पहले गद्दे भी बनाए जाते थे, लोग सोते होंगे, अभी भी किसी के घर में होंगे, तो मेरे घर में तो है।
पादप में पादप में द्वार कोशिकाएं पाई जाती हैं। बहुत गजब का क्वेश्चन आया है। पादपों में द्वार कोशिकाएं पाई जाती हैं, मतलब एक पेड़ है और इसमें जब पत्ते रहते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, इसमें छोटे-छोटे से छेद रहते हैं, स्टोमेटा, द्वार के द्वारा एंट्री करते हैं जब इसमें। तो बताओ मुझे पादपों में द्वार कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं, कहाँ से प्रकाश आता है? तो क्या फूलों में? नहीं, फूल तो बाद में लगते हैं। क्या पत्तियों में? बिल्कुल इसका आंसर आ जाएगा पत्ती, क्योंकि पत्तियों में रंध्र रहते हैं छोटे-छोटे से, इन्हीं में से क्या होते हैं, द्वार होते हैं, स्टोमेटा। तो इसका आंसर आ जाएगा पत्ती। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मैंने चुनिंदा क्वेश्चन बनाया आपके लिए, कुछ दो चार क्वेश्चन और बचे हुए हैं कि कोशिकाओं का वह समूह जो विभाजन की क्षमता रखता है कहलाता है। मतलब कोशिकाओं का, पादप कोशिकाओं की बात कर रहे हैं कि यहाँ पर कौन सा विभाजन है जो लगातार अपने में विभाजित करता रहता है। तो क्या स्थायी ऊतक? बिल्कुल नहीं। तो इसका आंसर आ जाएगा विभाज्योतक ऊतक। अपने आप में विभाजन करके पेड़ों को मजबूती, ऊंचाई, लंबाई प्रदान करते हैं विभाज्योतक ऊतक। नाम से ही क्लियर हो रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, पादप शरीर में जाइलम का मुख्य कार्य क्या होता है? जाइलम ऊतक, जा से जड़ और फा से फल, मैंने आपको उस वीडियो में बताया है। तो जाइलम ऊतक क्या करते हैं, जल, जड़ों से जल को और खनिज पदार्थों को ले जाते हैं और फ्लोएम फूड, भोजन को ले जाता है। तो जाइलम का क्या पूछा है यहाँ पर, जल और खनिज का चालन करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्टी सिक्स, पादप अक्ष की लंबाई में वृद्धि किसके कारण होती है? मतलब पौधों में लंबाई किसके कारण हो जाती है? आपसे भी लंबे पौधे हो जाते हैं क्योंकि उनका शीर्ष, मैंने बोला शीर्ष अंतर्वेशी और पास, तो शीर्ष वाला भाग मतलब ऊपर वाला भाग पेड़ में क्या करता है, वृद्धि करता जाता है। तो पेड़ में वृद्धि होगी तो किसके द्वारा, शीर्षस्थ विभाज्योतक ऊतक, मतलब ऊपर वाले विभाज्य होतक होते जाएंगे तो विभाज्योतक ऊतक के द्वारा हो जाती है और शीर्ष वाले भाग। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, कॉर्क से बोतल की काग बनाई जाती है। मैंने बताया था पहले पुरानी बोतलों में कॉर्क का ढक्कन लगाया जाता था। क्यों? क्योंकि वह सस्ती होती थी या हल्की होती थी, आसानी से मिलती थी या वायु रोधक होती थी। दोस्तों पहले हॉस्पिटल में भी कांच की बोतल पर कॉर्क का ढक्कन लगाते थे जब वो बोतल चढ़ती थी, क्योंकि वह बोतल वायु रोधक होती थी। वायु रोधक, उनके अंदर वायु नहीं जाती थी, एकदम पट आवाज़ आती है अंदर जब वो लग जाता है ढक्कन। तो ये आप देख सकते हो अपने अपने घरों पर। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, हमारे शरीर में पाया जाने वाला एकमात्र तरल संयोजी ऊतक, लिक्विड कनेक्टिव Tissue कौन सा होता है? दोस्तों इसका आंसर फुर्ती में आना चाहिए। एकमात्र है मतलब रक्त है, इसीलिए रक्त परिसंचरण तंत्र में आपको पढ़ाऊंगा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है। तो इसका आंसर रक्त है, इसको भूलना नहीं है, रट लेना अच्छे से।
हाथ पैरों का मोड़ना किस ऊतक का उदाहरण है? मतलब मैं अपनी हाथों को अपनी इच्छा से मोड़ रहा हूँ कि नहीं मोड़ रहा? चलना, फिरना, घूमना, दौड़ना, गर्दन घुमाना, मतलब मेरी स्वेच्छा है। तो ये कौन सी पेशी आएगी? स्वैच्छिक पेशी आएगी, वॉलेंटरी मसल्स आएगी, रैखिक पेशी भी बोलते हैं इसको, स्वैच्छिक पेशी ये आएगी अपने हाथ पैरों को मोड़ने में। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी की, फोर्टी की और चालीस की और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और इसका आंसर आप लोगों को बताना है कि ऊतकों के बारे में सर्वप्रथम किसने बताया? मेयर ने, विचेट ने, रॉबर्ट हुक ने या मेमन ने? ये मुझे कमेंट करके बताना दोस्तों। अगर video अच्छी लगी होगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बहुत बहुत धन्यवाद video को पूरा देखने के लिए। और इसकी pdf आप ले सकते हैं मेरे telegram group से, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ें। वहाँ पे मैं डेली करंट अफेयर्स और न्यूज़ भी प्रोवाइड करता हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। और इसका आंसर मुझे ज़रूर देना। video अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना।